Hello Ladies and Gentlemen, इस वीडियो में हम 22 मही के Current Affairs कवर करेंगे So इस Series का जो Format है उसमें सबसे पहले हम News कवर करेंगे यानि हम जो Important News है उसको Discuss करेंगे और End में आपके लिए 10 Quiz के Questions होंगे So आप इस News Section को अच्छे से देखोगे तभी आप उस Quiz Section को Attent कर पाओगे दूसरी बात उसमें एक Timer लगाया हुआ है यानि कि हर Question के लिए आपको Fix 10 Second ही मिलेंगे तो Make Sure कि आप उसको Pause Give वे बिना Attempt करो So चलिए शुरू करते हैं First News है वो है प्रसार भारती से related प्रसार भारती इंडिया का सबसे बड़ा Public Broadcasting Agency है ये एक Statutory Body है Statutory Body का क्या मतलब है Statutory Body का मतलब है कि ये कानून के तहत बनाई गई है और दूरदर्शन के जो Network है यानि DD Network और All India Network है यानि All India Radio के जो Network है वो इसी के एंडर में है हाल ही में ये इसलिए News में था क्योंकि एक Project पर काम कर रहा है DD International यानि कि दुनिया में इंडिया का Perspective रखने के लिए हम एक नया TV चैनल लौंच करने वाले हैं जिसका नाम होगा DD International और प्रसायर भारती इस Project पर काम सुरू करने वाला है इसलिए ये सब News में था Public Broadcasting की बात करें तो हर साल 12 नौंबर को Public Service Broadcasting Day के तोर पर मनाया जाता है 12 नौंबर को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 12 नौंबर को गांधी जी पहली बार All India Radio के Station पर दिल्ली में गए थे तो All India Radio का जो Station दिल्ली में था वहां पर गांधी जी पहली बार गए थे 12 नौंबर 1977 को इसी की significance में 12 नौंबर को Public Service Broadcasting Day तोर पर मनाया जाता है इसके अलावा 21 माई को यानिकि कल Anti-Terrorism Day के तोर पर Observe किया गया 21 माई इसलिए special है क्योंकि 21 माई को भारत के पूरो प्रधारमंत्री राजी उगांधी की हत्या कर दी गई थी और ये घटना हुई थी 1991 में इसके अलावा 21 माई की बात करें तो 21 माई को World Day for Cultural Diversity के तोर पर भी मनाया जाता है टेरर अटेक्स की बात करें तो 26-11 का जो मुंबई टेरर अटेक हुआ था उस सिचुएशन पर काबू पाने के लिए NSG नैशनल सेक्यूरिटी गार्ड्स ने एक ओपरेशन लोंज किया था 2008 में जब यह अटेक हुआ मुंबई पर तो उस टाइम पर NSG के चीफ थे हो NSG है National Security Guards एक और इंपोर्टन बात जो 21-11 का हमला है इसके बाद ही इंडिया ने NIA का अगठन किया था NIA क्या है यह National Investigation Agency इसके अलावा 21 मही को International Tea Day यानि चाय दिवस के तोर पर भी मनाया गया तो यह थी इस News से Related Information Next Question है Largest Iceberg से Related Iceberg क्या है यह Glacier है मान लिजिए और इसका एक टुकडा अगर टूपता है तो इसको Iceberg बोलते हैं हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा Iceberg News में था क्योंकि यह Antarctica के Glacier से अलग हुआ है और इसको नाम दिया गया है A76 तो अगर इस पे हम closer look डालें तो यह है A76 यह एक Iceberg है और अब यह Weddell Sea में तैर रहा है तो यह इसकी Geographical Location है यह Weddell Sea है और यह वह Iceberg है जो अलग हुआ है जो टूटा है आप देख सकते हो यह इससे अलग हो गया है Iceberg का नाम दिया गया है A76 यह Weddell Sea में तैर रहा है Weddell Sea की Geographical Location की बात करें तो यह है South America और यहां पर यह है Weddell Sea यह है Antarctica यह Pacific Ocean यह है Atlantic Ocean Next News है Fertilizer Subsidy से Related So हाल ही में केंदर सरकार ने DAP पर जो Subsidy मिलती थी उसको 140% increase कर दिया सबसे पहले जानते है DAP क्या है DAP है Di Ammonium Phosphate So यह एक Fertilizer है अब पहले यह 1700 रुपे का था जिसमें सरकार यानि के Central Government 500 रुपे की Subsidy देती थी और किसान को यह 1200 रुपे में पढ़ता था माली जी आप एक Company हो A1 और आप यह Fertilizer बनाते हो तो आपको Total Cost पड़ी मतलब जिस cost में आप बेचो गए इसको तो यह 1700 रुपे है जिसमें से 500 रुपे आपको सरकार देती थी और 1200 रुपे आपको किसान देता है अब क्या हुआ कि इसका Input महंगा हो गया Input यानि कि जो raw material इस Fertilizer को बनाने के लिए यूज में लिया जाता है वो महंगा हो गया Raw material कौन-कौन से ही इसके लिए इसके लिए एक material है Ammonia और दूसरा है Phosphoric Acid अब यह महंगे हो गए तो इसका rate ज्यादा हो गया अब इसका rate हो 2400 रुपे तो सरकार ने क्या किया है कि सरकार ने अब यह 500 के वजाए subsidy है वो 1200 रुपे देना शुरू कर दी यानि किसान को अब भी यह 1200 में ही पड़ेगा जबकि इसका actual cost है वो 2400 रुपे है तो government नहीं इसके लिए subsidy में increment की घोशना की है यह 140% increment है जैसा कि आप news में देख स सकते हो तो इसके लिए government additionally 1475 करोड रुपे एक्स्ट्रा खर्च करेगी तो टोटल अब fertilizer पर जो subsidy है वो है 95,000 की इसके अलावा farmers के लिए हाल ही में एक और event news में थी यह है PM किसान scheme यानि प्रधान मंत्री किसान सम्मान में थी तो इस scheme के तहत सरकार 6000 रुपे किसानों को देती हैं और यह 6000 रुपे तीन installment में यानि तीन किस्तों में दिये जाते हैं 2000, 2000 और 2000 यह scheme उत्तरप्रदेश के गौरकपुर से launch की गई थी और इस scheme को implement करने की nodal जो authority है वो है Ministry of Agriculture and Farmers Welfare हाल ही में scheme इसलिए news में थी क्योंकि सरकार ने इसकी 8th installment release की है एक साल में 3 installments होंगी तो सरक पार ने हाल ही में इसकी 8th installment release की है next news है UNESCO World Heritage Sites related so हाल ही में ASI यानि Archaeological Survey of India ने 6 Indian Sites का नाम UNESCO को submit किया है और यह नाम इसलिए submit किया गए है ताकि इन्हें UNESCO की World Heritage Sites की list में सामिल किया जा सके तो यह 6 Sites कौन कौन सी है एक है Satpura Tiger Reserve जो की मध्यप्रदेश में है दूसरा है River Front of City of Varanasi यानि Varanasi का Ganga Ghat वारणसी उत्रप्रदेश में है तीसरा है Megalithic Site of Higher Benkel यह करनाटका में है चोथी Site है Maratha Military Architecture जो की महारास्टर में है और पांचवी Site है Beda Ghat लंता Ghat जो की नर्मदा वैली में है जबलपूर में और लास्ट साइट है काचिपूरम की Temples यह तेमपल्स कहा है यह है तमिलाडू में तो यह 6 Sites News में थी ASI के बात करें तो यह है Archaeological Survey of India एक important बात में आपको बताना भूल गया कि मेरे regular device में कुछ problem है तो हो सकता है आज आपको आवाज अलग लगे या स्क्रीन कुछ अलग लगे ओके तो ASI है Archaeological Survey of India इसकी स्थापना 1861 में हुई थी और present में इसकी जो डीजी है यानि डिरेक्टर जनरल है वो है वी विद्यावती और ये Culture Ministry के अंडर में है यानि Ministry of Culture इसका मुख्याले दिल्ली मिस्तित है Next News है Domain Name से related So first thing first मैं आपको explain कर देता हूँ कि Domain Name क्या है जैसे हमारे घर का एक address होता है वैसे ही internet पर websites का एक address होता है जैसे आप डालते हो www.google.com So, ये इसका Domain Name है अब हमारे देश में एक institution है KVIC यानि Khadi and Village Industries Commission ये Khadi products को promote करती है ये जो institution है ये MSME Ministry के अंडर में है और इसके minister है वो है Mr. Nitin Gadkarin अब हुआ क्या कि दिल्ली की एक company थी जिनोंने www.khadi.in नाम की एक website बनाई KVIC ने इसकी complaint की, complaint क्या की कि Khadi एक generate name नहीं है और इसको कोई भी private user इस्तेमाल नहीं कर सकता है क्योंकि इससे जो लोग है उनको दोखा होता है कि ये product KVIC के द्वारा promote किया जा रहा है जबकि ऐसा है नहीं क्योंकि ये private company है यानि कि एक private company ने ये khadi.in नाम का domain register करवाया है तो इसकी complaint कहां गई? इसकी complaint गई INDRP अब INDRP क्या है ये है National Internet Exchange of India Domain Dispute Policy National Internet Exchange of India Domain Dispute Policy यानि कि domains related जो dispute होंगे उनको solve करने के लिए ये एक institution है तो यहां पर ये case गया और case का जो result है वो KVIC के favor में आया यानि कि इस authority ने कहा कि khadi नाम कोई private entity use नहीं कर सकती domain में और इसलिए इस institution ने इस private company को order किया कि ये domain वापिस KVIC को दे दिया जाए तो ये entire matter था कि khadi एक brand name है और ये सिर्फ KVIC के permission के बाद ही इस्तेमाल किया जा सकता है KVIC एक सरकारी संस्ता है जो है khadi and village industries commission हाल ही में KVIC एक और project के कारण news में था ये है rehab project comment box में रहता ये इस rehab project का objective क्या था next news है घोलवाड सपोता अब हो सकता है इनका pronunciation अलग अलग हो लेकिन ये एक चीकू की variety है जो कि महारास्टर में उगाया जाता है और इसको GI tag मिला हुआ है GI यानि geographical indication हर एक एरिया में कुछ products हैं वो काफी famous होते हैं जैसे कि दार्जलिंग के चाय तो ऐसे products को proper तरीके से market करने के लिए और उनके अलग पहचान बनाने के लिए उनको एक tag दिया जाता है GI tag बोलते है geographical indication tag सो महारास्टर के इस घोलवाड सपोता को GI tag मिला हुआ है और recently यह इसलिए news में था क्योंकि अब महारास्टर इन fruits को UK में export करेगा UK यानि United Kingdom सो महारास्टर से यह special चीकू है वो UK में export किया जाए इसके कारण यह entire term न्यूज में थी और यह जो चीकू है यह महारास्टर के पाल घर डिस्ट्रिक्ट में उगाये जाते है UK की बात करें UK G7 Summit का host है UK COP26 Summit का host है GI tag के बात करें तो यह जनरली 10 साल के लिए दिया जाता है पहला GI tag दिया गया था दाजलिंग T को अचा एक और important बात यह है कि G7 Summit में इंडिया को भी invite किया गया है हाला कि इंडिया G7 का member नहीं है लेकिन guest के तोर पर इंडिया को invite किया गया है और recently coronavirus cases के चलते Prime Minister Mr. Modi ने announce कि वो directly वहान आ जाकर मतलब physically वहान आ जाकर इस summit को virtually attend करेंगे इसके अलागा recently UK इसलिए भी news में था क्योंकि इन्होंने global pandemic radar project को launch करने का निर्ने लिया है यह एक जैसे normal radar होता है वैसे pandemic situation में जो virus है या जो variant है जैसे covid-19 के different variant है और उनकी वज़ेसे जो disease हो रही है उनको track करने का और उससे related database बनाने का काम करेगा सो question में पूछ सकते है कि global pandemic radar हाल ही में किस देश के संबंद में news में था यह UK से related है Actually इस project में WHO भी एक key player है और WHO और UK मिलकर इस project पर काम करने वाले है next news है covid self से related यह self test kit है coronavirus को test करने के लिए और इस kit को बनाया है my lab नाम की company ने यह company पूने based है पूने महारास्ट में है ICMR यानि Indian council of medical research ने इसको approve किया है यह rapid antigen test kit है और इसे single person अपने आप इस्तेमाल कर सकता है आपको expert की जरूरत नहीं पड़ेगी यानि आप इस kit को order कर सकते हैं और घर पर ही test कर सकते हैं ICMR के बात करें तो यह है Indian council of medical research इसकी स्थापना 1911 में हुई थी इसका मुख्याल है दिल्ली में है इसके अलावा COVID-19 के बात करें तो हाल ही में यह पाया गया है कि COVID-19 के कारण black fungus के जो cases हैं वो increase हो रहे है तो इसके रिए recently DCGI यानि drug controller general of India ने एक medicine को approval दिया है इस medicine का नाम है amphotracine इसके अलावा जो black fungus है जिसका नाम है mucormycosis उसको सरकार ने notified disease declare किया है और इसको epidemic act के तहत notified disease declare किया गया है इसके अलावा जो coronavirus की vaccines हैं उनको manage करने के लिए सरकार ने एक portal भी launch किया था COVID portal जहां से आप vaccination के लिए register करवाते हैं recently health minister ने announce किया कि इस portal को अलग-अलग language में भी launch किया जाएगा so इसको Hindi और 14 other regional language में launch किया जाएगा इसकी recently health minister ने announcement कियी थी इसके अलावा health sector से सम्मधित एक और scheme news में थी ये scheme है PM Swasth सुरक्षा योजना और इस scheme के तहत recently नए AIMS की announcement की गई है AIMS के है Old India Institute of Medical Sciences so इस scheme के तहत नए AIMS को बनाने की घोशना की गई है scheme का नाम है PM Swasth सुरक्षा योजना next news है global action plan for healthy lives and well-being for all so इस action plan पर एक second annual report recently WHO ने जारी की थी WHO क्या है world health organization health के बाद करें तो ये third sustainable development goal है sustainable development goals total 17 है और इनकी announcement 2015 में की गई थी इसका target है यानि कि इनको achieve करने का target है 2030 तक so ये total 17 sustainable development goals है इन से पहले थे MDZ यानि Millennium Development Goals और 2015 से 2030 के बीच अभी जो target है वो है इन sustainable development goals को achieve करने का आप screen pose करके इसका screenshot ले सकते हो next news है star forge so ये 3D model तयार किया गया है stars कैसे बनते हैं यानि कि stars formation को दिखाने के लिए एक 3D model बनाया गया है और इसको नाम दिया गया है star forge इसका full form है यानि star forge का full form है star formation in gaseous environment so ये 3D simulation है कि किस तरीके से stars बने और कैसे उन में evolution हुआ और ये पहला simulation है जिसने 3D level पर इन stars को इस वे में represent किया है और इसे develop किया है North Western University के एक team ने so आपसे question में पूछ सकते हैं कि star forge नाम की जो term recently news में थी ये किस से related है so ये 3D model है 3D simulation model है stars के formation से related next है recently दो personality news में थी क्योंकि उनको 2020 के millennium technology prize के लिए select किया गया है so ये 2 लोग कौन कौन है एक है Shankar Balasubramaniam और दूसरे है David Klainerman so इन दोनों को 2020 के millennium technology prize के लिए select किया गया है ये Cambridge University के chemist है और इनको DNA sequencing techniques के field में काम करने के लिए ये award के लिए select किया गया है ये जो prize है ये science and technology के field में prestigious prize है और ये हर 2 साल के बाद दिया जाता है शुरू में ये 2004 में दिया गया था और इसको दिया जाता है technology academy Finland के द्वारा last news है open skies treaty से related so open skies treaty क्या है कि जो इसके signatory देश है वो दूसरे देश में जाकर unarmed observation कर सकते हैं यानि कि बिना military के observation flight भेज सकते हैं दूसरे देश के territory में data collect करने के लिए जैसे कि माल लेजिए इंडिया और बांगलादेश ने ये treaty sign की है for example तो बांगलादेश अपने aircrafts इंडिया में भेज सकता है ये देखने के लिए कि इंडिया में borders पर कुछ military development अलग तो नहीं है इसी तरीके से इंडिया बांगलादेश की side data collect करने के लिए अपने flights भेज सकता है ये जो open skies treaty थी ये इसलिए news में थी क्योंकि हाल ही में USA और रश्या दोनों ने इस treaty से बाहर आने का दिरने लिया है रिसेंटली रश्या इसलिए news में था क्योंकि इन्होंने इस treaty से बाहर आने के लिए वोट किया है USA पहले ही ये announce का चुका है कि वो इस treaty का अब signatory नहीं रहेगा ये उस time पर announce किया गया था जब US के रश्टर पती थे Donald Trump अब इसमें 34 member countries है US ने इससे exit करने का ओरड़ी निरने लिया है इसके अलागा Russia की बात करें तो recently Russia और China news में थे Colombo port city economic bill की So recently Sri Lanka ने इसको pass किया है Colombo city के यानि Colombo port city के development के लिए और इसमें इसका partner होगा China चाइना नहीं यहाँ पर 99 साल यानि 99 years के लिए land lease पर लिए Next है Simorga So ये super computer का नाम है और ये Iran के सबसे powerful super computer का नाम है Next Renewable Energy Country Attractiveness Index So ये index recently EY यानि Ernest & Young Global Limited ने launch की है इस index के हिसाब से USA top position पर है China second पर और India third position पर है Next है India's first woman climber यानि 2021 में Mount Everest को climb करने वाली पहली भारतिय महिला है Tashi Youngjom वो अरवनाशल प्रदेश से हैं Next है first Indian to win World choreography award So पहले Indian बने है Suresh Mukundh और उनको American TV show World of dance में choreography related work के लिए इस award के लिए select किया गया है इस award को choreo awards के नाम से भी जाना जाता है So अब get ready for test Thank you और इस test में आपने कितना score किया ये comment box में लिखिये कि अधे कि अधे कि अधे झाल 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 Thank you and that's all for the day.